गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज मैं एक बहुत ही खूबसूरत स्टोरी लेके आई हूँ, love story. तो चलिए उस पर एक नज़र डालते हैं। एक लड़की थी बहुत ही खूबसूरत, जितनी वह सुंदर थी उतनी ही ईमानदार। ना किसी से झूठ बोलना, ना किसी से फालतू बातें कहना, बस अपने काम से काम रखना। उसी क्लास में एक लड़का था, वह मन ही मन उससे बहुत प्यार करता था। लड़का अक्सर उसके छोटे मोटे काम कर दिया करता था। बदले में जब लड़की मुस्कुराकर थैंक यू कहती तो लड़के की खुशी की सीमा ही नहीं रहती थी। एक बार की बात है, दोनों लोग साथ साथ घर जा रहे थे, तभी जोरदार बारिश होने लगी। दोनों को एक पेड़ के नीचे रुकना पड़ा। पेड़ बहुत छोटा था, बारिश की बूंदें छन छन कर उससे नीचे आ रही थीं। ऐसे में बारिश से बचने के लिए दोनों एक दूसरे के बेहद करीब आ गए। लड़के को इतना करीब पाकर लड़का अपने जज्बातों पर काबू ना रख सका। उससे लड़की को प्रपोज कर दिया। लड़की भी मन ही मन उसको चाहती थी, इसलिए वह भी राजी हो गई और इस तरह दोनों का प्यार परवान चढ़ने लगा। एक बार की बात है, लड़की उसी पेड़ नीचे लड़के का इंतज़ार कर रही थी। लड़का बहुत देर आया। उसे देखकर लड़की नाराज़गी से बोली, तुम इतनी देर से क्यों आए? मेरी तो जान ही निकल गई थी। यह सुनकर लड़का बोला, जाने मन, मैं तुमसे दूर कहाँ गया था, मैं तो तुम्हारे दिल में ही रहता रहता हूँ। तुम्हें यकीन ना हो तो अपने दिल से पूछ लो। लड़के की इस प्यारी सी बात को सुनकर लड़की अपना सारा गुस्सा भूल गई और वह दौड़ लगाकर लड़के से लिपट गई। एक दिन दोनों लोग उसी पेड़ के नीचे बैठे बातें कर रहे थे। लड़की पेड़ के सहारे बैठी बैठी थी और लड़का उसकी गोद में सर रखकर लेटा था। तभी लड़की बोली, जानू, अब तुम्हारी जुदाई मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। तुम्हारे बिना एक पल भी मुझे सौ साल के बराबर लगता है। लड़के ने झट से लड़की के मुंह पर अपना हाथ रखा रख दिया और बोला, मेरी जान, ऐसी बात मत किया करो। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं कैसे जिंदा रहूँगा। फिर वह कुछ सोच सोचता हुआ बोला, तुम चिंता मत करो, मैं जल्द ही अपने घर वालों से बातें करूँगा। धीरे धीरे काफ़ी समय बीत गया। एक दिन की बात है, दोनों लोग उसी पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। उस समय लड़के का चेहरा उतरा हुआ था। लड़की ने लड़की के पूछने पर वह रोसा होकर बोला, जान जान, मैंने अपने घर वालों को बहुत समझाया, पर वह हमारी शादी के लिए तैयार नहीं है और उन्होंने मेरी शादी कहीं और पक्की कर दी है। यह सुनकर लड़की का कलेजा फट पड़ा। उसको मन हुआ कि वह जोर जोर से रोए, लेकिन उससे अपने जज्बात पर काबू पा लिया।
काबू पा लिया और बोली, मैंने तुमसे सच्चा प्यार किया था, मैं तुम्हें कभी भूल नहीं, प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। लड़का धीरे बोला, वैसे अगर तुम चाहो तो अब से हम एक अच्छे दोस्त रह सकते हैं। लड़की यह सुनकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। लड़के ने उसे समझाया और फिर दोनों लोग रोते हुए अपने अपने घर चले गए। देख देखते देखते ही लड़के की शादी एक दिन आ गया। लड़के को यकीन था कि उसकी शादी में उसी दोस्त ज़रूर आएगी, पर ऐसा नहीं हुआ। लड़की का भेजा हुआ एक गिफ्ट पैक उसे ज़रूर मिला। लड़के ने कांपते हाथों से उसे खोला। उसे देखते ही वह बेहोश हो गया। गिफ्ट पैक पे और कुछ नहीं, खून के लथपथ लड़की का दिल रखा हुआ था और साथ ही में एक चिट्ठी जिसमें लिखा हुआ था, अरे पागल, अपना दिल तो लेते जा, वरना अपनी अपनी पत्नी को क्या देगा। तो आज की ये love story आपको कैसी लगी? तो उम्मीद करूँगी फ्रेंड ये love story आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो ऐसे ही love story देखने के लिए, स्टोरी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही मैं आप सभी के लिए लाती रहूँगी। अगर थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भेजें। और हाँ, अपने लव को, अपने प्यार को ज़रूर से ये स्टोरी भेजें जिससे कि उसे अच्छा लगेगा और आपका प्यार भी बढ़ेगा। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट स्टोरी में। तो तब तक के लिए bye bye, take care, thank for watching. प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। देखते रहिए Babita Neeraj Vlog.